नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदू धर्म में रथ सप्तमी का बहुत अधिक महत्व होता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन को सूर्य देव के जन्म के रूप में मनाया जाता है। इसी कारण से इसे सूर्य जयंती भी कहा जाता है। माघ मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि के दिन रथ सप्तमी का त्योहार मनाया जाता है। इस बार यह पर्व 28 जनवरी के दिन मनाया जाएगा। मत्स्य पुराण के अनुसार यह तिथि भगवान सूर्य देव को समर्पित है। इस दिन सूर्य देव के लिए व्रत रखा जाता है। इस दिन किए गए दान और पूजा पाठ का फल कई गुना अधिक बढ़ जाता है। खासकर इस दिन सूर्य देव को अर्घ्य देने का बहुत अधिक महत्व होता है। मान्यताओं के अनुसार जो स्त्री रथ सप्तमी का व्रत रखती है, उनसे सूर्य देव अत्यंत प्रसन्न होते हैं और सौभाग्यशाली होने का वरदान प्रदान करते हैं। यह व्रत महिलाओं को मुक्ति, सौभाग्य और सौंदर्य प्रदान करने वाला होता है। रथ सप्तमी के इस व्रत को विधि पूर्वक नियमों के साथ रखना चाहिए। भविष्य पुराण के अनुसार खुद भगवान श्री कृष्ण ने धर्मराज युधिष्ठिर को इस व्रत के बारे में बताया था और उन्होंने इस व्रत की विधि का भी वर्णन किया है। भगवान श्री कृष्ण ने एक अत्यंत गोपनीय मंत्र के बारे में महाराज युधिष्ठिर को बताया था। यदि इस दिन इस मंत्र का उच्चारण करते हुए सूर्य को अर्घ्य देते हैं तो दरिद्रता दूर होती है और मनुष्य ऐश्वर्य संपन्न बन जाता है। घर परिवार में हमेशा खुशियां बनी रहती हैं और हर संकट का निवारण अपने आप हो जाता है। प्राचीन वेदों में सूर्य को सर्व जगत की आत्मा कहा गया है। समस्त जीवों की आत्माओं का ऊर्जा स्रोत सूर्यदेव ही है। सूर्य से ही सृष्टि पर जीवन है। सूर्य का शाब्दिक अर्थ प्रेरक होता है। यह सर्व प्रकाशक, सर्व प्रवर्तक होने से सर्व कल्याणकारी है। यजुर्वेद में कहा गया है, चक्षु सूर्यो जायत, अर्थात सूर्य भगवान का नेत्र है। इसीलिए साक्षात भगवान सूर्य की किरणों के माध्यम से समस्त संसार का संचालन करते हैं। मनुष्य को सूर्य भगवान को जल देकर उनका आभार प्रकट करना चाहिए। यदि नित्य sury ko jal देना संभव नहीं है तो व्यक्ति को रथ सप्तमी के दिन सूर्य देव को जल अवश्य ही देना चाहिए। इससे मनुष्य को सूर्य देव की कृपा प्राप्त होती है। मित्रों, सूर्य इस संपूर्ण सृष्टि के प्रत्येक जीव का आधार हैं। सूर्य देवता के बिना तो जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। परम तेजस्वी सूर्य देवता की उपासना करने की परंपरा अत्यंत प्राचीन काल से चली आ रही है। सूर्य देवता की पूजा के साथ ही उन्हें अर्घ्य देने का भी प्रचलन है।
सूर्य देवता को अर्घ्य देने से मनुष्य के जीवन में कई सकारात्मक और चमत्कारी बदलाव होते हैं। भगवान श्री राम से लेकर भगवान श्री कृष्ण भी सूर्य देव को अर्घ्य दिया करते थे। भगवान श्री कृष्ण ने सूर्यदेव की महत्ता का वर्णन कई बार किया है। रोज सूर्य देव को जल चढ़ाना एक ऐसा नियम है जो आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव ला सकता है। सूर्य की शक्ति इतनी अलौकिक है कि इसके बिना ये पूरी धरती तहस नहस हो सकती है। सूर्य देव प्रकाश, सकारात्मकता, इंद्रिय संयम, ऊर्जा आदि के देवता है। अगर आप जीवन में निराश और हताश महसूस कर रहे हैं, आपका मन आपके वश में नहीं है, आपका स्वभाव अत्यंत क्रोधी है, आप अपने काम भाव पर नियंत्रण नहीं कर पा रहे हैं, शरीर में बेचैनी महसूस होती है और आपका मन नकारात्मक विचारों से भरा हुआ है, तो आप सूर्य देव की उपासना अवश्य करें। सूर्य देव को मात्र जल चढ़ाने से आपके सभी संकट दूर हो सकते हैं। संसार की हर परेशानी का हल सूर्य देव के पास ही है। आपकी हर समस्या का समाधान सूर्य को जल अर्पण करने से ही प्राप्त हो सकता है। सूर्य देवता की उपासना करने से आत्मा की शुद्धि होती है और मनोबल बढ़ता है। सूर्योदय के समय सूर्य की किरणों से वातावरण पवित्र और सकारात्मक बन जाता है। यदि प्रतिदिन आप सुबह स्नान करके सूर्य देवता को मंत्रों का उच्चारण करते हुए जल चढ़ाते हैं तो इसके आपको कई फायदे होंगे। कुछ ही समय में आप खुद इसका प्रभाव महसूस करेंगे कि सूर्य देव की कृपा से आपका जीवन कितना बेहतर हो गया है। आप पाप, रोग, भय आदि दोषों से मुक्त हो जाएंगे और आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा। आपका शरीर स्फूर्तियुक्त, रोगों से मुक्त हो जाएगा और आप प्रत्येक कार्य को उत्साह से कर पाएंगे। कुंडली में अन्य ग्रहों की तरह ही सूर्य के शुभ या अशुभ स्थिति में होने से हमारे जीवन पर भी इसका शुभ या अशुभ प्रभाव पड़ता है। कुंडली में सूर्य यदि शुभ स्थिति में होता है तो हमें समाज में भरपूर मान सम्मान, यश और प्रसिद्धि मिलती है। वहीं कुंडली में यदि सूर्य अशुभ स्थिति में हो तो इसके विपरीत परिणाम मिलते हैं। इसलिए कुंडली में यदि सूर्य की स्थिति मजबूत करनी है तो ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताया है जिन्हें पानी में डालकर सूर्य देव को अर्घ्य देने से शुभ परिणाम प्राप्त होते हैं। किंतु मित्रों, कई मनुष्य sury ko jal देते समय बहुत सी गलतियां कर बैठते हैं। sury ko jal देते समय महत्वपूर्ण नियमों का पालन नहीं करते हैं। गलत तरीके से अर्घ्य देकर सूर्यदेव का अपमान नहीं करना चाहिए, अन्यथा मनुष्य को कई कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही केवल sury ko jal देने से फल की प्राप्ति नहीं होती है। sury ko jal देते समय विधि का पालन करते हुए sury dev के मंत्र का जाप करना भी आवश्यक है, तभी sury ko jal देने का फल मनुष्य को प्राप्त होता है।
ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य देव अप्रसन्न होने पर मनुष्य की बुद्धि का नाश हो जाता है। उसे चारों ओर से अपमान का सामना करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति की आंखों की रोशनी चली जाती है और उसे गंदा भोजन प्राप्त होता है। फलस्वरूप व्यक्ति की विद्या कम हो जाती है, वह जो कुछ भी पढ़ता है उसे तुरंत ही भूल जाता है। पिता पुत्र में अकारण ही वाद विवाद होने लगता है। सूर्य देवता रूठ जाने पर व्यक्ति पर गलत इल्जाम लगते हैं और उसके हाथ से अनजाने में कई अपराध हो जाते हैं। इसीलिए व्यक्ति को अनिष्ट कार्य करके सूर्य देव को रुष्ट नहीं करना चाहिए। इस प्रकार से सूर्य देव का हमारे जीवन में सबसे अधिक महत्व है। यदि आप अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति करना चाहते हैं तो सूर्य देव की उपासना अवश्य करें। आइए जान लेते हैं rath saptami के दिन sury ko arghy देने के वह महत्वपूर्ण नियम कौन से हैं। sury को जल देते समय हमें कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए और sury को जल देते समय कौन से मंत्र का जाप करना चाहिए ताकि हमें सूर्य उपासना का संपूर्ण फल प्राप्त हो। सबसे पहले तो हम यह जान लेते हैं कि sury ko arghy देने का अर्थ क्या होता है। तो मित्रों, अर्घ्य देने से तात्पर्य यह है कि सूर्य देवता को भक्ति भाव से जल अर्पण करना। यह जल आप दोनों हाथों की औंजल बनाकर या तांबे के पात्र में शुद्ध जल भरकर उसे सूर्य देवता को समर्पित करें। लेकिन ध्यान रहे कि यदि आप हाथों की औंजल बनाकर सूर्य देवता को अर्घ्य दे रहे हैं तो अपने हाथों की तर्जनी और अंगूठे को एक दूसरे से जोड़कर ना रखें, यानी कि एक दूसरे का स्पर्श ना होने दें। दोनों हाथों के अंगूठों को फैलाकर रखें। यदि हम तर्जनी और अंगूठे को जोड़कर रखते हैं तो यह राक्षसी मुद्रा बन जाती है और इस मुद्रा में सूर्य को अर्घ्य देना अशुभ माना जाता है। यदि आप पात्र में जल भरकर सूर्य देवता को अर्घ्य दे रहे हैं तो भी उस पात्र को दोनों हाथों के अंगूठे का स्पर्श ना हो, इसका ध्यान रखें। अर्घ्य देते समय अपने दोनों हाथों को ऊपर उठाकर पात्र को पकड़े और सिर झुकाकर रखें। सूर्य देवता को अर्घ्य हमेशा सूर्योदय के समय देना चाहिए। उगते हुए सूर्य की उपासना करना हमेशा ही शुभ होता है। सूर्योदय के दो घंटे बाद अर्घ्य देने का कोई भी औचित्य नहीं होता है। यदि किसी कारणवश आप सूर्योदय के समय अर्घ्य ना दे सके तो तीन बार अर्घ्य देने के बजाय चार बार अर्घ्य दें और सूर्य देवता से क्षमा मांग लें। इससे दोष कम हो जाता है।
सूर्य को जल तांबे के पात्र में ही देना चाहिए। तांबा को सूर्य देव की प्रिय धातु माना गया है, इसीलिए sury ko jal देने के लिए केवल तांबे से बने पात्र का ही प्रयोग करना चाहिए। अन्य धातुओं से बने पात्रों में sury ko arghy देने से कोई लाभ प्राप्त नहीं होता है। परमात्मा ने सूर्य को जगत में प्रकाश करने, संचालन करने, अपने तेज से शरीर में ज्योति प्रदान करने तथा जठराग्नि के रूप में आमाशय में अन्न को पचाने का कार्य सौंपा है। इसी कारण से तांबे के पात्र में रखे जल को पीने से व्यक्ति पेट से जुड़े रोगों से भी मुक्त हो जाता है। उस तांबे के पात्र में गंगाजल या पवित्र नदियों का जल भरें। यदि ऐसा संभव नहीं है तो शुद्ध जल का प्रयोग करें। मात्र जल से कभी भी अर्घ्य नहीं देना चाहिए। जल के पात्र में जल के साथ मुख्य रूप से कोई भी लाल फूल, लाल चंदन और अक्षत जरूर डालें। आप चाहें तो इस जल में थोड़ा सा घी, शहद, दूध या गुड़ इत्यादि भी मिला सकते हैं। सूर्य देव को अर्घ्य देने का सही समय तब होता है जब सूर्य लालिमा लिए हो, अर्थात जब प्रातःकाल में सूर्य लाल रंग का दिखाई दे तो उस समय अर्घ्य देना सर्वश्रेष्ठ फल देता है। मित्रों, यदि आपने sury ko arghy देने का संकल्प लिया है तो यह संकल्प कभी नहीं तोड़ना चाहिए। जितने दिनों का भी आपने संकल्प लिया हो उतने दिन sury ko arghy अवश्य देना चाहिए। यदि आप संकल्प को पूरा नहीं कर सकते तो ऐसा संकल्प नहीं करना चाहिए, इससे सूर्यदेव रुष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, भगवान shri krishna ने सूर्य देव को जल देने का मंत्र बताया है, जिसका उच्चारण अवश्य ही करना चाहिए। वह मंत्र इस प्रकार है: ओम खकोलकाय नमः। इसके अलावा आप ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। इस मंत्र का उच्चारण करके sury ko jal देने से दरिद्रता का अंत होता है और व्यक्ति को सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। दोस्तों, सूर्य देव की महिमा अपरंपार है और प्रतिदिन ही हमें उनका आभार मानना चाहिए। परंतु ज्योतिष शास्त्र में मुख्य रूप से rath saptami का दिन सूर्य देवता का दिन माना जाता है। इसलिए अपनी कुंडली से सूर्य दोष को दूर करने के लिए आपको रथ सप्तमी के दिन विशेष रूप से सूर्य देवता का उपवास रखना चाहिए और सूर्य से संबंधित वस्तुओं का दान करना चाहिए। सूर्य देव से संबंधित वस्तुएं हैं तांबा, गेहूं, गुड़, चंदन तथा पीले रंग के वस्त्र आदि। इन वस्तुओं का रथ सप्तमी के दिन दान करने से व्यक्ति के सभी दुखों का अंत होता है। यदि आप बीमार हैं अथवा घर में सूतक है या अन्य कोई समस्या है जिसके कारण आप सूर्य देव को अर्घ्य नहीं दे पा रहे हैं, तो इसके लिए शास्त्रों में मानस पूजा का प्रावधान किया गया है, यानी कि आप अपने मन में ही सूर्य देव को अर्घ्य दे सकते हैं।
मित्रों, सूर्योदय पूर्व दिशा से होता है और यदि किसी कारणवश सूर्य देवता दिखाई नहीं दे रहे हैं तो आप उनका मन ही मन स्मरण करके पूर्व दिशा की ओर मुख करके उन्हें अर्घ्य दे सकते हैं। लेकिन कभी भी sury ko arghy देने का संकल्प ना छोड़े। rath saptami के दिन आप एक विशेष उपाय जरूर करें। एक तांबे के दीपक में तिल का तेल डालकर जलाएं और उस दीपक को अपने सिर पर रखकर सूर्य देव का ध्यान करें। उसके बाद इस दीपक को पूर्व दिशा में रख दे। ऐसा करने से सूर्य देव की कृपा प्राप्त होती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप भी सूर्य देव को अर्घ्य देकर सूर्य देव की कृपा प्राप्त करें। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट में जय सूर्य देव अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। आप सभी का धन्यवाद।